नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और निज़र डलते है अचकी प्रमुक खबरों पर प्रधान मंत्री मोदी ने सोनिया गांधी को जनम दिन पर दीवधाई संसद में सरकार और विपक्ष के बीच जारी गती रोज से इतर कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के उन सत्तरवे जनम दिन पर प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने उनकी लंबी उम्र और अच्छे स्वास्त के लिए शुपकाम नाय दी पिलसदी गारिया मंत्री वेंकाय नायडू ने भी कॉंग्रेस अध्यक्ष को फोन करकर जनम दिन की बधाई दी नैशनल हेरोल्ड मामले में सरकार पर कॉंग्रेस ने काफी आरोप लगाए है इसके बावजूद नायडू की ओर से की गई इस पहल को नितिकता के साथ ही राजडितिक लिहास से भी एहम माना जा रहा है इसलामबाद में हार्ट आफ एशिया समिट शुरू अफगानिस्तान में शान्ति और आर्थिक विकास को लेकरा सिदोध यूसी हार्ट आफ एशिया समिट इसलामबाद में शुरू हो गई इस समिट में भारत की विदेश मंतरी सुष्मा स्वरा समेट 14 देश हिस्सा ले रहे है सुष्मा स्वराज शाम साड़े 4 बजे पाकिस्तान के प्रधान मंतरी नवाश शरीफ से मुलाकात करेंगी तद पशाज सुष्मा का पाकिस्तान के विदेश मामलों के सलाकार सरताज अजीज से मिलने का करेक्रम है सबीट का शुभारंब करते हुए पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शरीफ ने कहां कि सभी देश अफगानिस्तान में शांती का प्रयास करे आतंगवाद सबका दुश्मन है हम सबको आतंग की संगठन आयस के खिलाफ खड़े होने की ज़रूरत है अंडरवल्ड डौन दाउत इबराहिम की संपत्य आज निलाम होने जा रही है और इसकी तैयारिया पूरी हो चुकी है मुंबे के नाकपड़ा इलाके में दाउत का एक होटल बना है जिसका नाम है दिल्ली जायका यह होटल भली छोटा और जरजर हालत में है लेकिन इसकी कीमत आज की तारिक में करोडों में है क्योंकि यह इलाका काफी पौश उलाकों में आता है निलाम होने वाला यह होटल करीब 45 मिटर में फैला हुआ है जिसकी निलामी की शुरुआत कीमत करीब 1 करोड 18 लाक रुपे रखी गई है